सड़क परिवन और राजमार्ग मनता लेके उत्कुष्ट पुस्कार समारो में इस विभाग के मनत्री जिनोंने अपने निर्णों से अपने विजन से इस विभाग के अंदर इस आठ वर्षों के अंदर एक व्यापक नितिगत निर्णे करते हुए देश के रोड सेक्टर को एक नई उचाई दी मानिय नितिन गडगरी जी इसी विभाग के मनत्री जर्णल डाक्टर वीके सिंग जी इस विभाग के सचिव स्री गिर्दर अर्माने जी जूरी के मेंबर सीके मिश्टा जी एवी सिन्ना जी बीसी दत्ता जी परेयारन जर्वायू सचिव स्रीमती लीला नंदन जी अमिद गोश जी जिनोंने इंफार्स्टरचर के शित्र के अंदर आसाधारन काम किया और जिन कंपनियों वेक्तियों को इंजिनेर्स को आज पुरुसकार दिया उन सबको मैं बहुत बहुत शुपकामना देता हूँ बढ़ाय देता हूँ निश्चित रूप से विवाग ने अलग-अलग शित्रों के अंदर चाहे प्रोजेक्ट प्रबंदन हो ऑपरेशन मेंटिनेंस हो टोल प्रबंद हो हाइवे स्रक्षा हो नवाचार हो ग्रीन हाइवे हो कटिन शित्रों के अंदर पुल निर्मान या टनल निर्मान हो इन्फास्टर्चर के शित्र में जिस तरीके से आप लोगों ने उल्लेकनी कार्य किये उसकी लिए आज आपको सम्वानित किया निश्चित रूप से इस विवाव में काम करने वाले इंजिनेरों को काम करने वाले कमपनियों वेक्तियों को नई उड़जा मिलेगी कार्य करने की नई प्रेड़ना मिलेगी निश्चित रूप से मैं कह सकता हूँ कि नितिन गटकरी जी ने इस विभाग में जो पेंडेंसी थी जो बाधाएं थी कई परियोजनाएं कई सालों से अटकीवी थी कानूनी दाव पेच में पसीवी थी एक तौरित निर्णे करकर इस विभाग में वापक तेजी लाने का काम किया बारत के प्रधानमंती मान्य नेंद मोदी जी के नितुत में इस विभाग के मन्ती जी ने एक वीजन से काम किया इस सेक्टर के कामों के प्रति प्रतिबद्दाएं नई टेकनोलोजी नए इनोवेशन और विशेश रूफ से तवरित करने की अध्वुत उनकी शम्ता है उसके कारण देश की जनता में सरकार के प्रति भरोसा बढ़ा है विश्वास बढ़ा है और मैं निश्चित रूफ से कह सकता हूँ कि रोड कनेक्टिविटी के मामले के अंदर आज भारत एक नई उचायों पर पहुँचा है हमने नई टेक्नोलोजी का उप्योग किया है हमने कठीन दोस सेत्वों के अंदर टर्नल बनाएं पुल बनाएं आवा गामन की सुईधाओं को बेतर किया है और इसी लिए आज पूरे देश के अंदर इस विभाग की जो विभाग किसी समय जनता के सामने एक अच्छे नजरे से नहीं देखा जाता था क्योंकि जब रोड पर लोग चलते थे कोई रोड आदूरा वता था कोई सालों से पेंडेंसी चली रहती थी लेकिन उन सब को बादाओं को दूर करते हुए आपने इस विभाग के गति लाई मैं देखता हूँ कि मानिय गटकरी जी को सधन में भी सभी दल के मानिय सांसत जिस अपेक्षया आकाउंशाओं से अपने शित्र की विकास की चर्चा करते हैं मानिय मंती जी भी दल से उपर उड़कर उसी समय से संसत के सदन में ही क्या आप आईए मेरे बार साथ बेठिये चर्चा कीजिए अगर संबह हो तो तोरित निर्ने करने के साथ उस मानिय संसत के चेहरे पे कुशी होती है और इसलिए मैं कई बार कहता हूँ कि पिछली बार मैंने कहा कि इस विभाग ने जिस तेजी से काम किया उसके करन मानिय संसतों के पास कोई प्रपोजल नहीं होते नए प्रपोजल मैं अभी कभी चर्चा करता हूँ मेरे राके में नए हैने चाहिए बने या राजस्तान के मेरे संसत भी बेड़ते हैं तो मैंने का नए प्रपोजल आओ तो उनके पास नए प्रपोजल नहीं होते जहां से भी बैटर रोड कनेक्टिटी हो सकती है जहां भी कुछ भी संभावना है उन संभावनाओं को तविद्गति से देखना और तविद्गति से निन्ने लेना और इसलिए आदेश के अंदर मान्य प्रधानमंती जी के नित्त में इंफास्टर्चर के शेत्र के अंदर जिस तरीके से भारत ने नई गती दिये आने वाले समय के अंदर हम ये कह सकते हैं कि दुनिया के अंदर इंफास्टर्चर के सित्र के अंदर भारत एक कीरतिमान हासिल करेगा और निश्चित रूप से उसी दिशा के अंदर कि जितने भी इंफास्टर्चर के सेक्टर हैं उन सेक्टर को एक प्लेट फार्म पर लाया जाए और इसलिए PM गतिश्क्ति मास्टर प्लान योजना बनाए गई जिससे कि हम जितने भी सेक्टर हैं चाहे रोड हो, चाहे एर हो, चाहे जल हो, चाहे फाइबर के मिल हो और कनेक्टिटी हो, गेस पाइपलाइन हो तमाम ऐसे सेक्टर, जिन सेक्टरों को सामविक्ता के साथ काम करके तरुद कति से निर्ने करकर, इस देश के अंदर इन्फास्टेचर के माध्यम से समाज में एक सामाजिक आर्थिक बदलाओं का नगया शुरूआ है और आज देखिए, इस रोड सेक्टर के कारणी आने वाले समय के अंदर, चाहे देश का किसान हो, मजदूर हो, चाहे परेटन का शेत हो, चाहे इंड़स्टीज का सेक्टर हो, हर सेक्टर के अंदर एक व्यापक परिवर्तन आपको नजर आ रहा होगा, अभी जिस रोड की चर्चा करे थे दो दिन पहले ही, मैं हरी दुआर जा रहा था, तो मैंने प्लेन से रिजर्वेशन कराया, तो मेरे दो तिन सांसत बेटे थे, उन्हें का आप रोड से जाओ, मैंने का मैं रोड से सपन नहीं करता हूँ, लेकिन जब मैं कोटा दिल्ली से हरिद्वार गया, तो मैंने देखा कि किस तरीके से, मैं पहले भी रोड से हरिद्वार गया था, कोटा से आज में दिल्ली और दिल्ली से हरिद्वार, यहां तक भी कनेक्टिविटी बन गयी, दिल्ली से हरिद्वार के अंदर, उस दिन मैंने देखा कि, हजारो यात्ती प्रियाटन जार, हजारो यात्ती, मैं बीच में जाते समय एक ढाबे पर रुका, तो मैंने कुछ लोगों से चर्चा की, उन्होंने का कि, हम हर दो-तीन मैंने के अंदर एक बार आते हैं, और जब मैं वापस आया, जब उस हरिद्वार से लेकर दिल्ली तक, कोई ढ़ाबा नहीं होगा, जहां पर हजारो प्रेटन टूरिजम के लोग महाँ पर नहीं बैठे हो, एक भी ढ़ाबे के अंदर कोई जगए खाली नहीं थी, तो रोड से कितना बड़ा सामाजिक आर्थिक परिवर्टन आता है, आने वाले समय के अंदर, दिल्ली बंबई, जो एक्सप्रेस में बनेगा, हम चर्चा करते हैं क्योंकि मेरे इलाके से गुजर रहा है, वहाँ एरपोर्ट की लोग ज़्यादा चर्चा करते हैं, जब मैं कहता हूँ कि कोटा से दिल्ली की कनेक्टिविटी, चार घंटे में हो जाएगी, कोटा से बॉंबई की कनेक्टिविटी साथ घंटे में हो जायेगी तो लोग कहलेते हैं कि प्लेन में कौन बैठेगा इस कनेक्टिविटी से केवल यात्री नहीं जगै जगै जहां भी पानी होगा प्रयात विजली होगी वहाँ पर इंडुस्ट्री सेक्टर डॉलफ होगा किसान को कोई अच्छी सब्जी के पेदा होती है उसको दिल्ली पहुचाने में बबबबबबब पहुचाने में वो रात को तीन बज़े चलेगा साथ बज़े दिल्ली की मंदी में आ जाएगा तो इसे निश्चित रूप से रोड कनेक्टिविटी ही एक ऐसा सेक्टर है जिससे हम सामाजिक आर्थिक व्यापक परिवर्तन कर सकते हैं और इसलिए मैं जब भी सेक्टर में जाता हूँ मैं पिछली बार असम गया तो हुआ कॉंफरेंस थी उसके बार अरुना चल गया मैंने देखा कि चाए नोर्थ इस्ट हो चाए अपना उत्राखंड का इलाका हो चाए चन्ने का साउथ हो इस्ट हो तमाम सेक्टरों के अंदर इस रोड कनेक्टिविटी के कारण आने वाले समय के अंदर हमारा जो नोर्थ इस्ट इस्ट इलाका है जो पूरु वी इलाका है जो केवल इसलिए पिछड़ा हुआ है कि वाँ कनेक्टिविटी का अभाव है और जिस तरीके से Connectivity का काम चल रहा है विशेश रूप से Road Connectivity, Air Connectivity का काम चल रहा है आने वाले समय के अंदर ये सारे इलाके जो इलाके कहने के राज़दानियों से जुड़े हुए नहीं है चाहे उसमें Rail Connectivity हो, Air Connectivity, Road Connectivity हो ने जल मार्क बनेंगे तो निश्टी दूप से उन सारे सेक्टरों के अंदर एक उन इलाके के लोगों को आर्थिक सामाजिक परिवर्तन के साथ साथ चाहे एग्रिकल्चर का सेक्टर हो चाहे इंडस्टिज का सेक्टर हो चाहे प्रेटन का सेक्टर हो उन सारे सेक्टरों के अंदर एक व्यापक परिवर्टन आएगा और विशेश रूप से अभी माने मंत्री जी बता रहे थे सदन में भी इस बात की चिंता करते हैं कि हम किस तरीके से रोड एक्षिसेंट को कम कर सकते हैं और उनका हमेशा एक समयच शील वीजन होता है वो सदन में भी इस बात की चर्चा करते हैं सारे माने सदश्चों से भी चर्चा करते हैं कि वो अपने अपने इलाके के अंदर जहां भी एक्सिडेंट जोंटन है उन्होंने पहली बार ब्लेक स्पोर्ट को चिन्नित करने का काम किया और ब्लेक स्पोर्ट इलाके के अंदर जितना भी पैसा खर्च होगा लेकिन किसी एक वेक्ती की जान नहीं जाना चीए हर वेक्ती को सुलक्षित जीवन हो ये उस लक्स के साथ काम करने का उनका वीजन है और इसलिए छोटी-छोटी बाते हैं जो भी उन्होंने जिक्री किये ड्राइवर केसा होना चीए ड्राइवर का स्वास्त जाच होनी चीए कई बार उन्हें उधारन दिये कि एक ड्राइवर चलता है उसके आखों की जाच कराई आप तो जहां पर आपकी बारे में चर्चा की वहाँ पर वह उन्हों ट्रास्पोर्ट सेक्टर के अंदर भी पास्पोर्मिशन करने के लिए लगातार प्रियास करते रहते हैं और उनकी कोशिश रेती है कि हम ट्रांस्पोर्ट सेक्टर के अंदर जो ट्रक ड्राइवर या जो मालवाक रूप में जो वेक्ति चलाता है वो भी सुबे चले तो शाम को अपने घर पर जाकर सो जाए इसके लिए ये बेटर रोड कनेक्टिविटी होना ची और मुझे आशा ह है आपने इस दिशा की और गंबिर्था से काम किया है कि सड़क सुरक्षित होना चीए परियावरण की ड़स्ती से आपका विजन निश्चितूप से परियावरण के ओल पेड लगाने के निए परियावरण के साथ साथ ट्रांस्पोर्ट विकल्स के अंदर क्या-क्या परिवर्तन हो सकते हैं उन सारे विजन को आपने समय समय पर देश के सामने रखा है मुझे एक कुशी है कि आने वाले समय के अंदर ये विभाग जो इस तरीके से काम कर रहा है अभी हम 36 किलो मिटर एक दिन में हाईवे बना रहे हैं आने वाले समय के अंदर हम जब 2025 तक पहुँचेंगे तो हमारा लक्षे की 2,00,00 किलो मिटर तक हम हाईवे बनाने की इस प्रगत्ति को पूरा कर पाएंगे इसी के साथ आपने भारत माला पर्योजना के माद्यम से चाए एकस्प्रेस वे हो एकस्प्रेस कंट्रोल हाईवे हो इकोनोमिक कोडिडोर हो उसके लिए भी व्यापक प्रियास किया है ताकि जितने हाईवे बनेंगे उतना ही अपना देश का गोत इंजन तेजी से काम रेगा साथियों इंफरस्टर्चर के साथ लोजिस्टिक का बहुत बड़ा समन्ध है जब जन दुनिया के अंदर प्रतिस्प्रदा की बात करेंगे दुनिया से हम प्रतिस्प्रदा की लड़ाई लड़ेंगे तो उस लड़ाई में लोजिस्टिक को कम करना हमारे जिसे सबसे बड़ी चुनोती है और इसलिए पी-एम गती शक्ति योजना इसके माध्यम से हम किस तरीके से जो हमारा लक्ष है कि हम लोजिस्टिक के अंदर आदा खर्चा बचा लें तो दुनिया के अंदर हम प्रतिस्प्रदी के रूप में आत्म गिर्बद भारत की जो हमारी कलपना है जो प्रधान मंती जी का सपना है वो पूरा कर पाएंगे निश्चित रूप से इस सेक्टर के अंदर चाहे टोल के अंदर आपने नए इनोईशन किये कोई जमाना था जो टोल में लंबी लाईने लगती थी आपने किस तरीके से टोल के अंदर नया परिवर्टन लाएंगे आप जी पिए सिस्टम ला रहे हैं आप नया सोचते रहते हैं नया विचार करते हैं नया इनोईशन करते हैं और ये इनोईशन धरातर पर उतारते हैं जो सोचते हैं जो विचार करते हैं उसकी चर्चा करते हैं उसको धरातर पर उतारते हैं और उसके परिणाम आज देश देख रहा है साथियों आने वाले समय के अंदर इस रोट कनेक्टिविटी के मामले के अंदर मैं कह सकता हूँ कि ने किर्तिमान हासिल हमने किये हैं भईश में ने किर्तिमान हासिल करेंगे और देश के अंदर रोट कनेक्टिविटी के अंदर दुनिया के अंदर भारत सबसे अग्रिम देश होगा जहां हम बेटर रोड कनेक्टवी देंगे वहां सडक्स पर यात्रा करने वाले सुरक्षित रहें हम हमारी लोजिस्टिक को कम कर पाएं हम इंडस्टी सेक्टर को डवलप कर पाएं अग्रिकल्चर सेक्टर की ग्रोध बढ़ा सकें और एक सामाजिक आर्थिक परिवर्तन करने का नया युक शुरू कर सकें मुझे आशा है कि आप सबके सामुई प्रयासों से चाए इसमें कॉंट्रेक्टर हो चाए इंजिनेर हो चैन नए इनोवेशन करने वाले विग्यानिकों आप सबने इस सेक्टर में नए इनोवेशन किये हैं विभाग की सोच को धरातल पर लाने का काम किया है मुझे आशा है आज जिन लोगों को प्रुषकार मिला है उनको तो बढ़ाई लेकिन और लोग बैतर काम करकर इस प्रुषकार को प्राप्त करेंगे ताकि हर वेक्ति को काम करने की नई पेड़ना मिले नई उड़जा मिले और इस देश के अंदर हम समपित और राष्ट सिवा के माध्यम से जब आजादी के पिचत्नवस्ट के अमरत मोस्व में गुजर रहे हैं तो हमारा लक्ष होना चीए जब हम हमारे स्टाब दी हो तो दुनिया के अंदर भारत आर्थिक सामाजिक परिवर्तन करने का नया भारत बने और इसमें आप सब का सयो होग रहे हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद